इस video में आपको मैं net के top की cutting व सिलाई करने का तरीका बता रही हूँ। जैसे कि हमारी ये net सिंगल है, इसके लिए हमें इसको ऐसे मोड़ना होता है डबल करके ऐसे। फिर हमें top की चौड़ाई लेनी होती है, उसके लिए जैसे कि हमें 12 इंच की चौड़ाई का top तैयार करना होता है तो हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना होता है दोनों साइड से। जैसे ही हमने 12 इंच लिया तो यहाँ हम ऐसे 14 इंच पर लगाएंगे, एक साइड उधर से एक्स्ट्रा है, एक साइड उधर से एक्स्ट्रा है, ऐसे। इसके बाद हम कपड़े को ऐसे फोल्ड कर देंगे। जो हमारा ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम अलग कर देंगे। इसके बाद हमें <clears throat> कंधों का निशान लगाना होता है ऐसे। जैसे हम बच्चों के कपड़े बनाते हैं तो हमें <clears throat> 4 या 4.5 इंच पर ही निशान लगाना होता है। अगर बच्चा पतला है तो आप 4 इंच के कंधे ले सकती हो, अगर बच्चा हेल्थी है तो आप 4.5 इंच पर निशान लगा सकती हो। इसके लिए हमें इसके बाद ऐसे मुड्ढों का निशान लगाना होता है, ऐसे 5 इंच। मुड्ढों का निशान भी आप बच्चे की हेल्थ के अनुसार लगा सकती हो। फिर इसको ऐसे इस निशान से इसको ऐसे मिलाना होता है। जो हमारे ये हम कोने पे निशान लगाते हैं, ये बच्चों के अनुसार आधा इंच का निशान लगाना होता है, ये ज्यादा गहराई का नहीं होता ऐसे। इसके बाद हमें इस निशान को इस निशान से ऐसे मिलाना होता है। इसके बाद हमें इसकी ऐसे cutting कर लेनी होती है और ऊपर से भी जो ये कपड़ा जुड़ा है इसको हम ऐसे अलग कर देते हैं। इसके बाद हमें इसका अस्तर काटना होता है। अस्तर को भी हम ऐसे ही, जैसे कि अस्तर ऐसे डबल है, इसको हम ऐसे top के अनुसार मोड़ लेते हैं, ऐसे इसके ऊपर ये रख के इसके अनुसार ही आप इसको काट लेते हैं।
जैसे कि ये हमारी दोनों अस्तर भी और ऊपर की net भी कट के तैयार हो गई। इसके बाद हमें इसका गला काटना होता है। ऐसे पहले हम आगे वाले पीस का गला काटेंगे। दोनों पीस को बिल्कुल एक साथ मिला के और इसको ऐसे मोड़ के, जैसे गले की गहराई 3 इंच आगे वाली साइड की, अगर हम ज्यादा करेंगे तो बच्चों के गला बड़ा हो जाता है, और चौड़ाई 2 इंच। इसको हम ऐसे मिला के और हल्की सी गोलाई दे के ऐसे आधा इंच से भी कम ये आगे वाला गले की ऐसे cutting कर लेते हैं। और इसके बाद हम जैसे कि ये बैक वाली साइड है, इसको भी हम ऐसे दोनों हिस्सों को ऐसे रख के और इस ऐसे मोड़ के, आप चाहो तो इसका गला आप हल्के सा डिजाइन का बना सकती हो। जैसे कि हमने ऐसे 3 इंच का निशान लगाया और ऊपर से ऐसे 1.5 इंच का, 2 का नहीं 1.5 इंच का ये लगा के आप इसको ऐसे थोड़ी हल्की सी वी शेप में गोलाई देकर काट सकती हो ऐसे। इसमें हम फिर यहाँ डोरी लग जाती है, इससे बच्चे का गला कंधे से नहीं उतरता। और जैसे कि हमने इसकी लंबाई 12 इंच, ये ऊपर से 12.5 इंच है और हमें तैयार ये 15 इंच करना होता है, तो इसके लिए हमें इसमें झालर लगानी होती है। झालर के लिए आप इसको ऐसे खोल के, जैसे कि हमारी ये net बची है, इसको ऐसे, जैसे कि हमने ये 14 इंच लंबाई ली है पूरी यहाँ तक, तो हम net को इसकी डबल करेंगे।
ऐसे जैसे कि हमें 15 इंच की तैयार टॉप करनी है यहाँ तक, तो उसके लिए हम ऐसे 15.5 पे निशान लगाएंगे क्योंकि आधा इंच सिलाई में आ जाएगा। इसके लिए हमें इतनी चौड़ी दो पट्टी आगे के लिए और दो पट्टी पीछे के लिए काटनी होती है, तो क्योंकि जब हम चुन्नट भरते हैं उसके लिए हमें डबल कपड़ा की जरूरत पड़ती है। ऐसे ही एक पट्टी है इसके ऊपर लगा के ऐसे काट लेना। जैसे कि ये दो पट्टी आगे वाले हिस्से की हो गई, ऐसे ये इसकी डबल हो गई। और ऐसे ही हम बैक वाली साइड की भी ऐसे ही दो पट्टी काटेंगे। अब मैं इसको सिलाई करने का तरीका बता रही हूँ। जैसे कि ये हमारी net और अस्तर है, पहले हम सबसे पहले इसकी चारों तरफ को बड़े नंबर से सिलाई करनी होती है ताकि ये कपड़ा फिसले ना और छोटा बड़ा ना हो। ऐसे आप सिलाई का नंबर बड़ा करके इसके ऐसे चारों तरफ को सिलाई लगा लेते हैं। जैसे कि ये इस पीस में हमने चारों तरफ को सिलाई लगा के तैयार कर लिया। ऐसे ही हमें दूसरा पीस भी ऐसे ही सिलाई करके चारों तरफ को तैयार करना होता है। इसको भी हम ऐसे ही चारों तरफ को बड़े नंबर से सिलाई करनी होती है। जैसे कि हमारे दोनों पीस सिलाई लग के तैयार हो गई। जैसे देखो ये एक्स्ट्रा कपड़ा तो बाहर निकल जाता है, इसकी हम ऐसे cutting कर लेते हैं। इसके बाद हमें दोनों कंधे जोड़ने होते हैं, दोनों पीस के ऐसे रख के ऐसे दोनों कंधों को ऐसे ही सिलाई लगानी होती है। इसके बाद एक सिलाई आप इसके किनारे पर लगा सकती हो, इससे सिलाई में मजबूती हो जाती है।
जैसे कि दोनों कंधे सिल के ये तैयार हो गए। इसके बाद हमें इसमें पाइपिंग लगानी होती है। पाइपिंग के लिए हमें जैसे कि ये पीला है तो आप पीली पाइपिंग लगा सकती हो, अगर आपको कोई और कलर है तो आप अलग भी पाइपिंग लगा सकती हो। पाइपिंग के लिए हमें ऐसे, जैसे कि ये चकोर कपड़ा है, ऐसे कोनदार पाइपिंग निकालनी होती है। जितनी पाइपिंग आप कोनदार निकालोगे इतनी ही पाइपिंग अच्छी लगेगी। इसको ऐसे काट के हमें 1 इंच की चौड़ाई की पाइपिंग काटनी होती है ऐसे। अगर आपको चौड़ी पाइपिंग लगानी तो आप 1.5 इंच की भी काट सकती हो। जैसे कि हमें गले पे पाइपिंग लगानी होती है, पाइपिंग के लिए हमें अगर अलग अलग तो है तो हम अलग अलग लगा लेते हैं। जैसे कि हमने गला सील लिया है चारों तरफ से, तो जहाँ पे हम कंधे का जोड़ आता है वहां पे ये ऐसे वहां से पाइपिंग शुरू करेंगे ताकि पाइपिंग का जोड़ ये कंधे पे ही आ जाए। उसके लिए हमें ऐसे उल्टी साइड, जैसे कि ये उल्टा है और इधर सीधा है, तो हम ऐसे सीधी साइड सिलाई लगाएंगे ताकि पाइपिंग सीधी तरफ चली जाए। और पाइपिंग को ऐसे हल्के से हाथ से खींचना होता है, ज्यादा नहीं। जैसे कि हमने ये पाइपिंग लगा ली, <clears throat> ये पाइपिंग जोड़ के पास आ गई। जैसे कि हमने इधर का थोड़ा सा कपड़ा बिना सिलाई के रखा था, ऐसे ही हम इधर से भी थोड़ा सा आधा इंच कपड़ा ऐसे काट लेंगे और इसको दोनों सिरों को ऐसे मिला के इसको एक दूसरे पे रख के ऐसे सिलाई कर देंगे ताकि जो बाहर किनारे आए वो मुड़ जाए ऐसे। जैसे कि हमारी पाइपिंग लग गई। इसके बाद हमें पाइपिंग को ऐसे ऊपर की साइड मोड़ना होता है। देखो जैसे ये जोड़ है, हमने एक नीचे का सिरा ऐसे मोड़ के सिलाई में लिया। जब हम इसको ऐसे मोड़ेंगे तो नीचे वाली पाइपिंग का सिरा इसमें ऐसे छिप जाएगा और ये ऊपर ऐसे डबल आ जाएगा। फिर इसको ऐसे मोड़ के जितनी भी चौड़ी आपको पाइपिंग बनानी होती है या बारीक, ऐसे चारों तरफ को ऐसे सिलाई लगा देंगे।
जैसे कि हमारी ये पाइपिंग लग के तैयार हो गई। इसके बाद हम ऐसे ही पाइपिंग को ऐसे कंधों पे भी ऐसी पाइपिंग लगाएंगे। उसके लिए भी हमें ऐसे सीधी साइड को ही सिलाई लगानी होती है। अगर हमें पाइपिंग अंदर की साइड करनी होती है तो हमें पाइपिंग को ऊपर रखना होता है सीधी तरफ। अगर सीधी तरफ पाइपिंग करनी होती है तो उल्टी तरफ रखना होता है ऐसे। और दोनों कंधों की पाइपिंग को ऐसे ही लगाना होता है, ऐसा ही थोड़ा हल्के हाथ से खींच के। जैसे कि हमारे दोनों कंधों की पाइपिंग लग के तैयार हो गई। इसके बाद हमें इसको ऐसे मोड़ना होता है, ऐसे मोड़ के और इसको ऐसे करके दोनों कंधों की पाइपिंग में ऐसे ही सिलाई लगानी होती है किनारे किनारे पे। जैसे कि ये कंधों की पाइपिंग लग के भी तैयार हो गई और गले की पाइपिंग लग के भी। इसके बाद हम इसकी झालर लगाएंगे। झालर के लिए जैसे हमने ये पट्टी काटी है, इसमें हमें पहले ऐसे जोड़ लगाना होता है। अगर आपकी लंबाई पूरी ऐसे ही डबल निकल जाती है तो जोड़ लगाने की कोई जरूरत नहीं पड़ती। दोनों पट्टी में हम ऐसे ही जोड़ लगाएंगे। जैसे कि हमारी दोनों पट्टी में जोड़ लग के तैयार हो गया ऐसे। इसके बाद जो नीचे सिरा नीचे आएगा उसके लिए आप या तो आप अगर आपके पास पाइपिंग नहीं है तो खाली सिलाई लगा सकती हो, नहीं तो आप ऐसे डिजाइन के लिए नीचे लेस लगा सकती हो ऐसे किनारे पे। इसके लिए हमें बिल्कुल ऐसे, ताकि नीचे से net ना चमके, ऐसे किनारे पे रख के सिलाई लगानी होती है पूरे दोनों आगे और पीछे दोनों साइड की झालर में। जैसे कि हमने दोनों झालर पे आगे और पीछे वाले पे दोनों पे लेस लगा के तैयार कर ली। इसके बाद हमें यहाँ पे बड़ा नंबर करके जिससे चुनट डालेंगे वो सिलाई लगानी होती है दोनों झालर पे।
जैसे कि हमने चूना डालने के लिए दोनों झालर पे सिलाई लगा ली। इसके बाद ऐसे एक सिरा पकड़ के धागे का इसको ऐसे खींचना होता है। इसके बाद हमें ऐसे पीस लेके इसको ऐसे इसमें जहां तक ऐसे इतनी चूना डालनी होती है ताकि इस पीस पे बिल्कुल ऐसे फिट हो जाए। और ऐसे ही हमें दूसरे पीस को भी तैयार करना होता है। ऐसे धागे का एक सिरा पकड़ के और इसको ऐसे धीरे धीरे से खींचना होता है। और इसको भी हमें पीस के बराबर ही, जैसे हमने पहले झालर का पीस तैयार किया है ऐसे ही बिल्कुल फिट तैयार करनी होती है। ऐसे पीस से मिला के ऐसे। फिर इसके बाद हमें इसको लगाना होता है। जैसे कि हमने पीस रखा ऐसे सीधा और झालर को हम ऐसे उल्टी रखेंगे। और फिर इसमें ऐसे ही, अगर आपको कहीं कहीं ज़्यादा प्लेट हो जाती है तो आप ऐसे हाथ से थोड़ी थोड़ी इस प्लेट को, पूरे हिस्से की प्लेट को ऐसे एक सार कर लेते हैं। और दोनों पीस की झालर ऐसे ही सिलाई लगाई जाती है। ऐसे इसको पूरे पीस में मिला के, अगर आपको झालर थोड़ी बड़ी लगती है तो आप ऐसे प्लेट थोड़ा धागा खींचे और प्लेट डाल सकती हो। और जहाँ जहाँ प्लेट आपको ज़्यादा है उसको ऐसे हाथ से आप एक सार करके तब सिलाई लगाना होता है। जैसे कि हमारी ये दोनों पीस में झालर लग के तैयार हो गई, इस साइड भी और इस साइड भी ऐसे। इसके बाद हमें इसके बीच की सिलाई लगानी होती है ऐसे। अगर आपको कुर्ती बिल्कुल सीधी रखनी होती है तो आप सीधी सिलाई लगा सकती हो। अगर आपको हल्का सा फिटिंग देना होता है तो सिलाई को आप ऐसे थोड़ा सा बीच में से टेढ़ा कर सकती हो। ऐसे ऊपर से दोनों सिरे मिला के और नीचे तक ऐसे सिलाई लगानी होती है।
जैसे कि हमारी एक साइड की सिलाई लग गई, ये हमने यहाँ पे थोड़ी सी हल्की गोलाई कर दी। इससे थोड़े से फिटिंग में, अगर बच्चे के ढीली होती है तो थोड़ी फिटिंग की हो जाती है। और ऐसे ही हमें इस साइड के भी ऐसे ही सिलाई लगानी होती है, ऐसे दोनों सिरों को मिला के और नीचे तक ऐसे सीधी सिलाई लगानी होती है, जैसे कि हमने दूसरी साइड लगाई है। जैसे कि हम ऐसे सिलाई शुरू करते हैं तो जब हमारा ये बीच आता है, इसमें हम ऐसे थोड़ी सी गोलाई की सिलाई कर लेते हैं, हल्की हल्की सी, और फिर नीचे आके सिलाई को बिल्कुल सीधी कर लेते हैं। जैसे कि दोनों तरफ ऐसे सिलाई लग गई और जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम ऐसे काट लेते हैं। जैसे कि हमारी कुर्ती तैयार हो गई। अगर आपको पीछे का गला ऐसा लगता है कि बड़ा है तो आप हल्की सी डोरी लगा सकती हो, नहीं तो ये गला बिल्कुल बच्चों के सही आएगा, ये बड़ा नहीं रहेगा। जैसे कि हमने कुर्ती की लंबाई ऐसे 15 तैयार है, 15 तैयार की है और इसकी चौड़ाई ऐसे 12 इंच तैयार है। अगर आपको इसको बड़ी बनानी है तो आप अपने मतलब top के अनुसार या फिटिंग के अनुसार कर सकती हो और झालर भी थोड़ी बड़ी कर सकती हो। और कंधे अगर आप थोड़ी बड़ी की बनाओगे तो ये कंधे आपको थोड़े चौड़े करने होते हैं और मुड्ढे भी थोड़े से ज़्यादा काटने होते हैं। अगर आप चाहो तो इसमें बटन भी लगा सकती हो, ऐसे यहाँ पे रख के, जैसे बच्चों के डिजाइन अच्छा लगता है उसके लिए। ऐसे आप ऐसे बटन लगा सकती हो, एक लगा सकती हो या आप दो भी लगा सकती हो डिजाइन के लिए।